Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं स्पेशल छोटे बच्चों के लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको तीन के मल्टीपल फंदे लेकर दो फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। तीन के मल्टीपल देखिए, आप इसमें तीन फंदे गिन लीजिए, फिर से तीन, फिर से तीन, फिर से तीन, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके दो फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है और छह सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद किसी भी प्रोजेक्ट पर फंदे बढ़ाने हो तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, जो डिजाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं बत्तीस फंदे, तीन के मल्टीपल करके और दो फंदे एक्स्ट्रा। डिजाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है। तो देखिए, पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब धागा पीछे करेंगे और पूरी सिलाई को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे। जो इसका लास्ट का स्टिच है उसे मैं उल्टा बनाऊंगी, क्योंकि स्टिच के दोनों साइड के फंदे मैं दोनों ही सिलाइयों पर उल्टे बुनती हूँ, जिससे साइड की जो ये किनारी है ये मुड़ती नहीं है। तो धागा पीछे कीजिए और पूरी सिलाई को सीधा सीधा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। दूसरी सिलाई उल्टी साइड से इसकी पूरी उल्टी बनेगी। तो धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए आप इसकी दूसरी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। दो सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उल्टा बना लीजिए। अब धागे को देखिए पीछे करेंगे, एक, दो और ये तीन, इन तीन फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे। यहाँ पर हम किसी फंदे में सिलाई नहीं डालेंगे, इन तीन फंदे के आगे से सिलाई के नीचे ऐसे सिलाई डाल देंगे और एक फंदा हम इस तरह से एक्स्ट्रा बुन लेंगे। और ये फंदा हल्का सा लूज होना चाहिए, इस पर ऐसे अंगूठा रखेंगे और एक फंदा ऐसे हम सीधा बना देंगे। तो देखिए अब ये जो दो फंदे हैं इनमें बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो फंदे का इस तरह से एक फंदा बना देंगे। तो देखिए तीन फंदे से हमारे वापस तीन फंदे हो गए हैं। स्टिच के बाद ये जो हमने तीन फंदे का डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए एक, दो और ये तीन। इन तीन फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे और इस तरह से एक फंदा हम एक्स्ट्रा बना देंगे। अब ये थोड़ा सा लूज है, इसके यहाँ अंगूठा रखेंगे और एक फंदा हम ऐसे सीधा बना देंगे। अब ये वाले जो दो फंदे बच गए, इनमें बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो फंदे का यहाँ एक फंदा बनाएँगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। तो देखिए तीन से वापस हमारे तीन हो गए। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, एक, दो और ये तीन। तीन फंदे के आगे से देखिए ऐसे सिलाई के नीचे से ऐसे सिलाई डाल देंगे, एक फंदा हम ऐसे एक्स्ट्रा बुन देंगे। ये फंदा इतना सा लूज होना चाहिए। फिर इन तीन में से पहले फंदे को हम ऐसे सीधा बुन लेंगे और इसे सिलाई से उतार देंगे। अब ये जो दो फंदे बच गए, इनमें बैक साइड से ऐसे सिलाई डालेंगे और दो फंदे का एक फंदा बनाएँगे और दोनों को सिलाई से उतार देंगे। तीन फंदे से हमारे तीन ही फंदे हो गए। आपके जितने भी फंदे हों ऐसे ही तीन तीन फंदे का डिजाइन बनाते जाएँगे। तीन फंदे के आगे से सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे हम एक्स्ट्रा बुन लेंगे, ऐसे अंगूठा रखेंगे, एक फंदा इसमें से सीधा बनाएँगे, दो फंदे में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक बना देंगे। फिर से तीन फंदे के आगे से देखिए ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा हम एक्स्ट्रा ऐसे लंबा बुनेंगे, इतना सा लूज होना चाहिए। तीन में से पहले फंदे को सीधा बुन लेंगे, फिर ये जो दो फंदे बच गए इनमें बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बनाएँगे और इनको उतार देंगे। फिर से तीन फंदे के आगे से सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा बुनेंगे, तीन में से पहले फंदे को ऐसे सीधा बुनेंगे और उतार देंगे। फिर जो दो फंदे हैं इनमें बैक साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा ऐसे बुनेंगे और इनको उतार देंगे। फिर से तीन फंदे के आगे से सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे बनाएँगे, थोड़ा सा लूज होना चाहिए, एक फंदा इसमें से हम सीधा बुन लेंगे, दो फंदे में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। तो ऐसे में तीन से तीन ही हो जाते हैं। तीन फंदे के आगे से सिलाई डालेंगे, एक फंदा बना लिया, अब तीन में से एक सीधा बनाया, फिर जो दो बच गए बैक साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, तीन के आगे से सिलाई डालकर एक फंदा एक्स्ट्रा बुन लेंगे, फिर एक फंदा ऐसे सीधा बनाया, बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर से देखिए लास्ट में भी तीन फंदे के आगे से सिलाई डालेंगे और एक फंदा बुन लेंगे। फिर एक फंदा ये सीधा और इसे हम उतार देंगे। अब ये जो दो फंदे बच गए इसमें बैक साइड से ऐसे सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बनाकर उतार देंगे। स्टिच को धागा अपनी तरफ़ करके उल्टा बुन देंगे। तीन सिलाइयाँ डिज़ाइन की कंप्लीट हो गई हैं। चौथी सिलाई उल्टी साइड से इसकी पूरी उल्टी बनेगी। तो देखिए, धागा अपनी तरफ़ कीजिए और उल्टा बुनते हुए सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। इसमें दो का एक नहीं होना चाहिए। ये जो हमारा लूज वाला फंदा है, इसको भी हम ऐसे ही उल्टा बुनते जाएँगे और पूरी सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ डिज़ाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई इसकी पूरी सीधी बनेगी। तो देखिए, पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उल्टा बनाएँगे। अब धागे को पीछे करेंगे और सीधा बुनते हुए इसकी पांचवी सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। स्टिच को मैं दोनों साइड से ही उल्टा बुनती हूँ। तो धागा पीछे कीजिए और इसकी पांचवी सिलाई को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पाँच सिलाइयाँ डिज़ाइन की कंप्लीट हो गई हैं। छठी सिलाई पर फिर से हमें उल्टी साइड से डिज़ाइन बनाना है। पहले ये जो हमारी लुप है इस साइड से इधर गई है। छठी सिलाई पर जब हम बनाएँगे तो इधर से इस साइड पर हो जाएगी। तो अब इसकी छठी सिलाई उल्टी साइड से है, इसको आप ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा इसका स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए। अब यहाँ से हमारा ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए एक, दो और ये तीन, इन तीन फंदे के देखिए आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे। किसी फंदे में सिलाई नहीं डालनी है, ऐसे तीन फंदे के आगे से सिलाई डालेंगे और एक फंदा देखिए ऐसे बना लेंगे और इसे हम यहाँ पर लाएँगे। तो ये आपका हल्का सा लूज होना चाहिए। अब तीन में से पहले फंदे को हम ऐसे उल्टा बना देंगे। अब ये जो दो फंदे बच गए, इन दो का यहाँ पर एक फंदा कर देंगे। स्टिच के बाद ये जो हमने तीन फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार बार रिपीट करते जाएँगे। तो देखिए एक, दो और ये तीन, इन तीन फंदे के आगे से देखिए ऐसे सिलाई डाल देनी है। किसी फंदे में सिलाई नहीं डालेंगे, तीन फंदे के आगे से, और एक फंदा यहाँ पर हम इस तरह से एक्स्ट्रा बुन लेंगे। ये आपका इतना सा लूज होना चाहिए। यहाँ पर आप अंगूठा रख लीजिएगा। फिर देखिए ये पहला फंदा हम ऐसे उल्टा बुनेंगे और इसे उतार देंगे। अब ये जो दो बच गए, इन दो का यहाँ पर एक फंदा बना देंगे। फिर से तीन फंदे के आगे से देखिए ये तीन फंदे हैं, इनके आगे से हम ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा बुन लेंगे। फंदा इतना लूज होना चाहिए। फिर तीन में से पहले फंदे को उल्टा बुनेंगे और उतार देंगे। अब जो दो बच गए, इन दोनों को एक साथ लेंगे और दो का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। देखिए एक, दो और ये तीन।
तीन फंदे के आगे से हम ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा बुन लेंगे। अब ये फंदा इतना लूज होना चाहिए। फिर तीन में से पहले फंदे को उल्टा बनाएँगे और दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे तीन फंदे से वापस तीन ही फंदे हो जाते हैं। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, एक, दो और ये तीन। इन तीन फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा बुन लेंगे और ये थोड़ा सा लूज होना चाहिए। फिर तीन में से पहले फंदे को ऐसे उल्टा बनाकर उतार देंगे, दो फंदे को एक साथ लेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, तीन फंदे के आगे से हमें ऐसे सिलाई डालनी है। देखिए किसी फंदे के अंदर हमें सिलाई नहीं डालनी है, सिर्फ जो सिलाई के नीचे ऐसे जगह होती है वहीं पर सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम ऐसे एक्स्ट्रा बुन लेंगे। फिर तीन में से पहले फंदे को बुनेंगे और उतार देंगे, दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक फंदा उल्टा बना देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। तीन फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा ऐसे बना लेंगे। फिर एक फंदा ये हम उल्टा बनाएँगे, इसे उतार देंगे। अब ये जो दो बच गए, दो का एक कर देंगे तो फंदे हमारे बराबर हो गए। फिर से तीन फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे ऐसे हम एक लूप निकाल लेंगे थोड़ी बड़ी सी। फिर तीन का पहला फंदा हम उल्टा बुनेंगे और उतार देंगे, दो फंदे का एक फंदा कर देंगे तो तीन से तीन ही फंदे हो गए हैं। फिर से तीन फंदे के आगे से सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएँगे, फिर तीन का पहला फंदा नॉर्मल उल्टा बुनकर उतार दिया, फिर दो को एक साथ लेंगे और दो का एक करेंगे और उतार देंगे। लास्ट में भी ऐसे ही करना है, तीन फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे बनाएँगे और ये लूप थोड़ी सी लूज होनी चाहिए। फिर एक फंदा ऐसे उल्टा बनाएँगे और उतार देंगे और दो फंदे का अब एक फंदा कर देंगे तो फंदे हमारे वापस तीन से तीन हो गए। और लास्ट का फंदा हमारा स्टिच है, इसे उल्टा बुनेंगे। छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। छह सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। इन्हीं छह छह सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाना है। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए पहली सिलाई सीधी साइड से पूरी सीधी बनेगी, दूसरी सिलाई उल्टी साइड से पूरी उल्टी बनेगी। तीसरी सिलाई पर तीन फंदे के आगे से एक लूप निकालेंगे, फिर एक फंदा सीधा बनाएँगे और दो का बैक साइड से एक फंदा कर देंगे। तो ये इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.